सिर्फ एक चम्मच तेल में, कम मसाले में, बिना पानी के आज हम परवल आलू फ्राई बना रहे हैं। सुपर टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होती है, झटपट बनती है, खाने में भी बहुत चटपटी लगती है। इसे आप राइस रोटी के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है। चलिए इसे बनाते हैं। यहाँ पर हमने परवल लिए हैं, 250 ग्राम परवल है। इसे हम बीच में से कट करेंगे। देखिए इसके बी कड़क है, कड़क बी को हमें निकाल लेना है, जो नरम बी रहेगा उसे रहने देंगे। इसे हम लंबी स्लाइस में कट करेंगे, पतला पतला कट करेंगे। एक परवल का पहले हम दो भाग करेंगे, फिर इसका बी अगर कड़क रहा तो निकाल देंगे। इसका देखिए नरम है तो रहने देंगे। एक परवल के हम यहाँ पर छः भाग करें, पहले दो भाग करेंगे, फिर एक कटा हुआ का तीन भाग करेंगे। इस तरह से छः भाग हो जाता है। एकदम पतली पतली स्लाइस में कट करेंगे। यहाँ पर दो बड़े साइज़ के हमने आलू लिए हैं। आलू को छील कर हम इसे परवल में ही रखेंगे। आलू को भी हम इस तरह से पतली पतली स्लाइस में कट करेंगे। जिस तरह से हमने परवल कट किए थे उसी तरह से हम आलू भी कट करेंगे। और इन सबको अच्छे से हमें कम से कम दो से तीन पानी अच्छे से वॉश कर लेना है। और सब्जी को हम पानी में रखेंगे ताकि आलू काला ना हो। कढ़ाई में हम एक चम्मच तेल डालेंगे। सिर्फ एक चम्मच तेल में हम सब्जी बनाकर तैयार करेंगे। तेल को कढ़ाई में चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। फिर यहाँ पर इसमें हम सिर्फ पाव चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा को अच्छे से तड़का लेना है, धीमी आंच पर ही जीरा तड़काएंगे। यहाँ पर हमने अदरक लहसुन कुटा हुआ लिए है, 10 से 12 कली लहसुन है, 1 इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे हमने खलबत्ते में कूट कर लिए है। अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए तब तक इसे हम भूनेंगे। इस तरह से एक बार आप परवल और आलू की सब्ज़ी ज़रूर बनाइए। यहाँ पर एक बड़े साइज़ का हमने प्याज लिए है जिसे लंबे लच्छों में हमने कट कर लिए है। इसके लच्छे हमने अलग नहीं किए हैं क्योंकि कुछ सेकंड्स के लिए हम प्याज को जब तेल में भूनेंगे तो इसके लच्छे अपने आप अलग हो जाते हैं, हमें करने की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पर हमने 4 hari mirch को कट करके लिए हैं। तीखा आप अपने हिसाब से लीजिए। प्याज का कलर हम बिल्कुल भी चेंज नहीं करेंगे, सिर्फ हल्का सा सॉफ्ट हो जाए बस उतना ही हमें इसे फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं फ्राई करना है क्योंकि इसमें हम बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ तेल में सब्जी बनाएंगे। उस वक्त प्याज अपने आप चेंज हो जाएगा, इसका कलर अच्छे से पक जाएगा। फिर इसी वक्त इसमें हम कटी हुई सब्जियां डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। इस वक्त हम इसमें बिल्कुल भी मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे। जो भी मसाला डालना रहेगा जब सब्जी आधी पक जाएगी उसके बाद ही डालेंगे। यहाँ पर हम सिर्फ नमक का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर मैंने 1 चम्मच नमक का इस्तेमाल की हूँ। आप स्वादानुसार नमक लीजिए, अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि मसाले अगर अभी से हमने डाल दिए तो जलने का डर रहता है, इसीलिए मसाले हम आधी जब सब्जी पक जाएगी उसके बाद ही डालेंगे। अब इसे ढककर हम 50% तक का सब्जी को पका लेंगे। तेल में धीमी आंच पर ही पकाएंगे। 50% जब सब्जी पक जाएगी तब इसमें हम मसाले डालेंगे। यहाँ पर हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिए है, आधा चम्मच धनिया पाउडर है, छोटा चम्मच है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, और यहाँ पर हमने टमाटर लिए हैं। एक टमाटर को हमने कट किए है, इसका बी निकाल दिए, छोटे टुकड़ों में कट किए हैं। इसके अलावा हम किसी भी मसाले का इस्तेमाल इसमें नहीं करेंगे। फिर भी सब्जी बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी। इतना अच्छा लगता है खाने में, किसे आप रोटी के साथ खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगता है। अगर आपको परवल की सब्ज़ी खाना पसंद नहीं है तो भी आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करें, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगा। सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं आपको याद दिला दूँ, आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो Cook with Manorama चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी मज़ेदार नई नई आने वाली रेसिपी के लिए। देखिए सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए, इसे हम ढक देंगे
और धीमी आंच पर सब्जी को अच्छे से पका लेंगे। एकदम धीमी आंच पर देखिए हमने सब्जी को पकाई है बिना पानी डाले, सिर्फ एक चम्मच तेल में हमने परवल आलू को फ्राई किए। देखिए परवल भी कट जा रहा है, आलू भी कट जा रहा है। गैस को हम बंद कर देंगे, इसमें हरी धनिया डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सुपर टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होती है। आप एक बार इस तरह से परवल आलू की सब्जी ज़रूर बनाइए, खाइए और कमेंट करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिए। इसे आप राइस के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है। कम तेल कम मसाले में झटपट और चटपटी सब्जी बनकर तैयार हुई है। इसे हम सर्व करते हैं। देखिए इसका कलर देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बहुत अच्छा लगता है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ।